23 सेप्टेंबर 1917 संकल्प दिवस यह घटना 23 सेप्टेंबर बड़ोदा इस्टेट की यानि जो स्याजी राव गायकवार वहां के दर्दरेश थे उस समय की है 12 लठेत लोग हाथ में लाठियां लेके दनादन दनादन एक कमरी की तरफ बड़े चले जा रहे है एक सराय है एक होटल है एक हिन है जहां उनका टारगेट एक ऐसा आदमी है जो उस रियासत का सचिप के हैसे से काम करता है सचिप एक बहुत बड़ी पोश्ट होती है जैसे आज की डेट में आप समझ लें के डिफेंस सचिप या फाइनेंस सेकरेटरी या होम सेकरेटरी ठीक ऐसे ही स्टेट का सेकरेटरी रहें का आदमी अमरिका से इंग्लेंड से रिटन वो आदमी जा के उसका धरवजा खटटाते हैं और सामने देखते हैं कि एक सूटिट बूटिट नौ जवान लगबग 25-26 साल का खड़ा हुआ है चेहरे पर एजूकेशन की चाप गर बलग दिखाई देता है वो सारे लोग आँखों में नफरत और गुस्टा लेके जहर भर कर उसको कहते हैं कि वो सराय को छोड़ दे यह जो व्यक्ति है यह कहता है कि मैं एक हप्ते मैं छोड़ दूँगा आप मुझे एक हप्ते की मौलत दे दीजिए नगर वो लोग नफरत से इतने ज़्यादा भरे हुए हैं गुस्टे से इतने ज़्यादा भरे हुए हैं कि सिर्फ शाम तक की मौलत देते हैं उस व्यक्ति के लिए शाम तक की मौलत और उसमें इंत्याम करना थोड़ा सा मुश्किल होता है 12 सेप्टंबर को 1917 को वो व्यक्ति जोइन करता है जिसका नाम है डॉक्टर अमबेटकर 11 सेप्टंबर 2017 को अपॉंट्मेंट लेटर मिलता है अपॉंट्मेंट लेटर मिलने के बाद रेलवे स्टेशन पर एक भी व्यक्ति उसको लेने के लिए नहीं आता जबकि वो सेकर्टरी रेंक का अपसर है उस स्टेट का कहीं कोई मकान कराये पर नहीं मिलता किसी भी जगे अंत में ये सराय मिलती है इस सराय में वो लगबग 11 दिन बहुत महंगे दामों पर डेड़ रुपे रोज खाना और रहना और वो भी कमरा इस्टोर रुम प्रॉपर कमरा नहीं इस्टोर रुम में भी इतनी जगे है कि सिर्फ लेट सके बाकी वहाँ पुराना फॉनिचर चूहे चमकादर कौकरोच ये सब वहाँ आना जाना और धूल भरी वी अलग ये डेड़ रुपे रोज बहुत महँगा कराया होता है क्योंकि तनखा उस समय सचिब लेवल के आदमी की 150 रुपे थी लगवग 45 रुपे महीने खाना और रहना फिर भी मंजूर किया क्योंकि कहीं कुछ मिल नहीं जाता उस पे भी जो लोग आये उन्होंने आके धमकाया गाली करोच की बावा साब अमबेट करने उसको देखा समझा उसके बाद उनके साथ जो पड़े हुए लोग थे क्योंकि बड़ोदा के जो नरेश थे उन्होंने काफी लोगों को स्कुलर्शिप दी थी उनमेंसे दो लोग बावा साब के साथ पड़े हुए वहाँ भी थे उनको कहा कि आप कुहीं रहने के अंज्याम कराएं उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिये दिवान को कहा कि दिवान मेरे रहने के अंज्याम कीजिए मुझे सरकारी कौट दिलाईए दिवान ने भी हाथ खड़े कर दिये जो बड़ोदा नरेस थे उन्होंने भी अपनी मजबूरी दिखा दी क्योंकि वो उस लिमिट से जागे जाके मदद नहीं कर सकते थे पहले ही उन्होंने इतनी ज़्यादा करांती की कि जो हजारों सल परानी परंपरा थी उसे तोड़ कि उन्होंने स्कुलर्शिफ दी पढ़ाया और उसके बाद नोकरी भी दी मगर एक साथ चीज़ां नहीं बदलती ये बात सब जानते हैं और बड़ोदा के नरेस तो बहुत ही जादा वाइज मैन और बुद्धिमान विक्ती रहते बावा साब अम्बेटकर को अब मुंबई का रास्ता दिखाई देने लगा उन्होंने बड़ोदा के नरेस से रिक्वेस्ट की कि आप मुझे रिण मुक्त करते हैं क्योंकि बड़ोदा के नरेस ने जो साड़े ग्यारे पॉंड पर महने की तीन साल तक जो इसकोलर्शिप दी उसके साथ में करार और बॉंड भी था कि बावा साब अम्बेटकर को दस साल तक बड़ोदा इस्टेट में नौक्री करनी होगी तनखा के साथ जब देखा सियाजी राव गयागवार जी ने और बावसाव अम्बेटकरने के बात नहीं बन पाएगी नौक्री नहीं उपाएगी तो बड़ोदा नरेस ने उनको रिनमुक्त कर दिया मुंबई की टेन में बंबई की टेन में अभी काफी समय था नौ बज़े की टेन थी चार घंटे का समय उनके पास था खामाटी बाग में वो जाके बैठे एक बरगत की पिड़ की नी नीचे और सारा जितना भी मान अपमान इर्षा थी उसको उन्होंने रिवाइंड किया याद किया जो लोग ताकतवर होते हैं जो लोग समझदार होते हैं वो सारी निगिटिव एनर्जी का सारे अपमान का सारे इर्षा का सारे जलन का सारे कटू विवार का सारे गली गलोच का जो भी उन्हें जीवन में मिलता है उसको एखटा कर लेते हैं और उसको एखटा करके उसमें उर्जा बनाके सूरज की तरह चमकते हैं और हजार लोगों का भला करते हैं वो कभी डेप्रेसन में नहीं आते हैं वो परशाने होते बारे लठेत आये बाबा साथ तस से मसने हुए उन्होंने खूब सारा कहा दुनिया ने खूब उनको कहा अपमान दिया आफिस में अपमान दिया ना वो डेप्रेसन में आए ना वो अपसाथ में आए एक छ़ण के लिए कहीं कमजोर हुए होंगे बगर अगले छ़ण वो अज़्यादा मझबूत हो गए उन्होंने दुनिया देखी दुनिया को जाना इसलिए उन्होंने सारी जितनी भी कड़वार थी उसका एक positive चीज़ बनाई और वो किताबों में और education में लख गए और उन्होंने उस पार्क में अपने आप से commitment की एक रुजुलस की एक उन्होंने determination की एक संकल्ब किया एक अधिठान किया इसलिए इसको संकल्ब दिवस गोलते हैं उन्होंने अधिठान किया कि अब मैं समाज के सभी लोग के लिए वो काम करूंगा जिससे कि भारत आगे पड़ सके और जो दवे पिछले कुछले लोग हैं सारे भारत में उनका उत्थान हो सके उसके लिए मैं अपना पूरा जीवन लगाऊंगा और जीते जीवनों ने उसको पूरा भी किया ऐसे अधिठान बहुत लोगों ने सफल लोगों ने किये दुनिया का सबसे प्ला जो अधिठान है वो भगवान बुद्ध ने किया जिसको अधिठानों का अधिठान बोलते हैं, महाँ अधिठान बोलते हैं, क्या अधिठान था, क्या अधिठान था, कि मैं जब तक अपने आसन से नहीं हिलूँगा, ना में उठूँगा, जब तक मैं ये ना पता कर लूँ, कि जीवन कैसे काम करता है, जो जीवन का चक्र है वो कैसे काम करता है, दुख कैसे आता है, कैसे जाता है, यह कैसे काम करता है, यानि human के software में और human के hardware में दुख कैसे आता है, कैसे जाता है, चाहे मेरी हड़ी तूट जाए, चाहे मेरा mask खतम हुजाए, चाहे मैं मर जाओं, और अनन्त वो सफल हुए, दुनिया के पहले वक्त कि मैं महिलाओं को पढ़ाऊंगा, औरतों को पढ़ाऊंगा, सब को सिक्षा दूंगा और उन्होंने महिलाओं के स्कूल खोले, अपनी वायव को पढ़ाया, दुनिया ने कितने सारे स्ट्रेंद किये, मगर वो नहीं तर्से मस हुए, उनकी सिक्षा की जो ऊड़ जा थी, वो ऐसी कहान ही सुनाई जाती है, कि समराट असोक ने तलवा रख दी, और उन्होंने तलवा रखी, तो हम गुलाम होगे, समराट असोक के रहते हम गुलाम नहीं हुए, समराट असोक के जो बेटे थे, उनके रहते गुलाम नहीं हुए, उनके जो पोते थे तब तक भी हम गु से हुए बाहर की जो सेनाय थी वो तैनात थी असोक के समय में समराट असोक ने बाहर अपनी सेनाय कभी नहीं हटाई इसलिए समराट असोक के समय में कोई बाहरी आकरमन कभी हुआ ही नहीं उट सब सेनाय सोक चितनी हतियार बाहर वालों के लिए था घर वालों के लिए कोई हत आतियार अपने जो लोग थे भारत के उनके लिए रखे जब कलिंगा का यह दुवार देखा कि मैं अपने ही लोगों को मार रहा हूं ऐसा यह दिठान काशी रामजी ने किया जिससे वो मानने वर बने उन्होंने प्रण किया कि वो घर नहीं जाएंगे अब नौकरी नहीं करे इसके रिजल टाए ऐसे अधिक्टान बहुत लोग करते हैं और वहां जाके बहुत सारे लोग बढ़ो दरायमें जो कामाटी वाग है उसमें बहुत सारे संकल्प लोग करते हैं आप भी जाके वहां कोईड़ा कोई संकल्प की दिए यह कितने कमाल की बात है कि एक व्यक्ति जो भारत का मूल लिवासी है उसको बारह जो पारसी जो बिदेशी लोग हैं जो यहां सरनार्टी हैं जो रिफ्यूजी हैं वो आके धमकाते हैं यह विद्धा जाने से एजूकेसन जाने से समझ जाने से पता चलता है मगर बावा साब को यह पता था कि यह भारत के लोग न नहीं क्योंकि बावा साब ने जीवन के इस तरको बहुत उचा उठा दिया है आप बड़ोधा जाईए वहाँ जाके बड़ोधा घपलेस देखिए जहां बावा साब ने नौकरी की वह जग़ा देखिए एक संकल्प कीजिए अच्छा सा जिससे भारत आगे बढ़ सके इसलिए यह सारे लोग पड़ेंगे तो और लोगों को पड़ाएंगे सिक्चा आगे फेलाएंगे क्योंकि बावा साब ने जितनी जीते जीते हैं जितनी जीते हैं वो लोगों को मार किते थे हिंसा के नाम पे और जिन लोगों ने हिंसा नहीं की वो लोग जीत गए और सत्ता उनके पास चली गए और वही राजा बने इसलिए हिंसा रास्ता नहीं है ये बावा साब ने बलकुल इस पश्ट कहा हो है रास्ता हमारा किताब है रास्ता हमारा कमल है यही संकल बावा साब ने जो कामाटी पार के उसमे लिया बावा साब ने उन बारे लोगों से एक भी सब्द हिंसा का नहीं बोला और आज बावा साब की स्टैचू से भी लोग घबराते हैं यानि बावा साब के विचार और बावा साब के सद्धान तो इतने पावरफुल हैं कि उनकी इस टैचू भी अगर आस्तिम दिखाई दिती हैं तो जो कमजोर दिल के लोग हैं वो कापना सुरू कर देते हैं जो अंजान लोग हैं वो कापना सुरू कर देते हैं तो सिक्षाएं इतनी पाप पाउर्फल होती हैं इसलिए आप अपनी सिक्षा को बढ़ाईए और संक्लब लीजिए धन्यवाद